अस्सलाम वालेकुम YouTube family, welcome back to my channel Saby Baking Delights. अगर आपका केक बार बार फेल हो जाता है तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। आज हम बनाने जा रहे हैं vanilla no fail cake recipe, जिसमें हम सबसे पहले फोर एग्स डालेंगे और फोर एग्स डालने के बाद हमें इसको बीट करना है। फोर एग्स जो है मैंने रूम टेम्परेचर पर लिए हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया था, आपको ठंडा कुछ भी नहीं लेना। इसके बाद हम शुगर ऐड करेंगे। शुगर मैंने यहाँ पे half cup and three tablespoon यहाँ पे ऐड की है। शुगर ऐड करने के बाद इसको हाथ से थोड़ा सा मिक्स करेंगे, चाहे तो आप स्पैचुला से कर लें और चाहे आप बीटर के साथ ही थोड़ा सा मिक्स कर लें, ताकि जब आप बीटर ऑन करें तो जो शुगर पाउडर है वो उड़े नहीं। इसके बाद हम बीटर ऑन कर देंगे और इसको हमें इतना बीट करना है कि हमारे जो एग्स हैं उनका साइज़ ट्रिपल हो जाए, मतलब तीन गुना साइज़ उनका ज़्यादा हो जाए, बस इतना हमें बीट करना है। और आपको कोई भी चीज़ फ्रिज के टेम्परेचर पर नहीं लेनी है, आपको रूम टेम्परेचर पर लेनी है, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो है वो ख़राब भी हो सकता है, केक ख़राब हो सकता है, काफ़ी उसमें जो है वो मसले हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपका केक फ़ेल हो जाता है। तो नो Fail Cake की रेसिपी, इसलिए मैं हर चीज़ आपको बता रही हूँ ताकि आपका किसी भी तरीके से जो है वो केक फ़ेल ना हो। बीट भी आपको ओवर बीट नहीं करना है कि आपका केक जो आपके एग्स हैं वो फ्लफ़ी हो गए हैं बट आप स्टिल उसको बीट करते जा रहे हो, आपको ये काम भी नहीं करना है। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरे चैनल पर इस time baking course on going है, जो कि बिल्कुल फ्री है, आप उसको कर सकते हो, बेकिंग की क्लासेस ले सकते हो। इसके लिए सिर्फ आपको एक काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकॉन को भी प्रेस करना है ताकि हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। इससे पहले मैं नो Fail चॉकलेट केक की रेसिपी दे चुकी हूँ, उसको भी ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर दिया करें। और इसके साथ ही मेरे एग बहुत अच्छे से बीट हो चुके हैं, आप देख रहे हो कि साइज़ में भी ये तीन गुना ज़्यादा हो चुके हैं। और इसके बाद मैं डालूँगी ऑयल। ऑयल मैंने यहाँ पे हाफ़ कप इसमें ऐड किया है, वेजिटेबल ऑयल ले सकते हो, ठीक है। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम ऑयल डालने के बाद, लेकिन आपको बहुत तेज़ तेज़ स्पैचुला नहीं चलाना है, आपको बिल्कुल सॉफ्ट हैंड के साथ इसको मिक्स करना है। ये तो हो गए हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स। इसके बाद बारी है अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स की, और इसके लिए हम सबसे पहले जो है वो ऑल पर्पस फ्लोर लेंगे। ऑल पर्पस फ्लोर लिया, इसके साथ ही मैं इसमें टू पिंच जो है वो साल्ट के ऐड कर दूंगी। मैंने ऑल पर्पस फ्लोर को यहाँ पे तीन बार सीव कर लिया था, तो इसलिए आ, मैंने डायरेक्ट यहाँ पे ऐसे ही रख दिया, बट अगर आपने सीव नहीं किया तो आपको तीन बार सीव करना है। केक का स्पंज बहुत अच्छा बनता है, केक का टेक्सचर बहुत अच्छा बनता है अगर आप तीन बार उसको सीव कर लेते हो तो। हमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को, जो कि ऑल पर्पस फ्लोर, साल्ट और बेकिंग पाउडर है, इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है और इसको हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। जितने हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं उनको हमें थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर देना है और थ्री पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद इसको थोड़ा थोड़ा करके आप मिक्स करते जाएंगे स्पैचुला के साथ। अब मुझसे काफ़ी क्वेश्चन किए पहले वाली वीडियो में, नो Fail चॉकलेट केक की जो वीडियो थी उसमें काफ़ी लड़कियों ने पूछा कि मैम क्या हम स्पैचुला लेना ज़रूरी है और स्पैचुला से मिक्स करना ज़रूरी है और हैंड बीटर वगैरह की आपने काफ़ी क्वेश्चंस किए थे तो स्पैचुला ज़रूरी नहीं है बट इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। हैंड बीटर अगर आप यूज़ करोगे तो आपके टाइम की बचत आएगी तो ये चीज़ें होती हैं। इसके बाद हम यहाँ पे कोकोनट ऐड कर देंगे। कोकोनट मैंने टू टेबल स्पून इसमें ऐड किया, श्रेडेड कोकोनट था और साथ ही मैंने वनीला एसेंस ऐड कर दिया वन टीस्पून। तो इसको इसके बाद अच्छे से मिक्स कर कर देंगे और कोकोनट का फ्लेवर भी बहुत मज़े का आता है, इसको भी मस्ट ट्राई करें। और आप छोटे पैक्स भी मिलते हैं हंड्रेड ग्राम के, वो ले लें कोकोनट के लिए। Cut and fold method use करते हुए ये देखें आपके बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। और इसके बाद हमारा बैटर रेडी है हमारे मोल्ड में पोर करने के लिए। मोल्ड यहाँ पे मैंने लिया है टू पौंड के लिए सेवन इंच का और हाइटेड मोल्ड है ये। इसके बाद मैंने इसको ग्रीस कर लिया ऑयल के साथ अच्छे से। बटर पेपर मैं यूज़ नहीं करी क्योंकि मेरे मोल्ड अभी न्यू है तो इसमें इतना स्टिक नहीं होता है। वैसे मेरा ओल्ड मोल्ड में भी अल्हम्दुलिल्लाह केक स्टिक नहीं होता है, बनाने के तरीके पर डिपेंड करता है। यहाँ मैं अपना सारा बैटर जो है वो मोल्ड में निकाल लूँगी। इसके साथ ही मैंने अपने ओवन को प्री हीट कर लिया था। प्री हीट मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही किया था और इसके बाद मैं बेक करने के लिए रख दूँगी अपने केक को। केक को मैंने यहाँ पे 35 टू 40 मिनट के लिए बेक किया। टू पाउंड केक के लिए यही आपकी टाइमिंग लगती है और इसको रख देते हैं। और इसके साथ ही हमारा केक जो है वो बेक हो चुका है बहुत अच्छे से, बहुत मज़े का और बहुत फ्लफ़ी बना था। क्योंकि ये नो Fail Cake Recipe है तो ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने फीडबैक से आगाह करना मत भूलें। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.